हेलो फ्रेंड्स, अक्सर हम लोग पूरी बनाते हैं, कचौरी बनाते हैं, आटा का भी बनाते हैं, मैदा से भी बनाते हैं, लेकिन आज मैं पूरी की ही रेसिपी लेके आई हूँ। लेकिन आज हम इसे बनाएंगे चावल के आटे से। क्या आपने कभी चावल के आटे की पूरी खाई है क्या? नहीं खाई है ना? तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो चावल आटे की पूरी बनाने के लिए क्या करना है, एक कप नॉर्मल चावल का आटा लेना है। चावल का आटा पहले चावल का धो के सुखा लें, उसके बाद मिक्सी में पीस लें या फिर पिसवा के मंगा लें। तो अब क्या करना है, एक ही कप लेना है। दूसरी तरफ क्या करना है, जिस कप से या कटोरी से मेज़र करेंगे उससे डेढ़ कप पानी को गर्म करना है। तो अब पानी गर्म हो गया तो इसमें डाल दिया हमने अजवाइन, थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती। धनिया पत्ती डालना पूरी तरह ऑप्शनल, देखने में सुंदर लगता है इसीलिए डाल रहे हैं। आप सिर्फ नमक ही डाल सकते हैं या फिर अजवाइन। तो अब देखिए पानी अच्छी से, से गर्म तो हो ही गया, उबाल आ गया। अब धीरे धीरे करके एक कप चावल का आटा पूरा डाल देंगे। डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स भी करते जाएंगे और गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम में ही चावल आटे को पकाएंगे। मेज़र आप कप से भी कर सकते हो, कटोरी से भी कर सकते हो। जितना आप चावल का आटा डालोगे उसका डेढ़ गुना पानी डालना है, डबल नहीं डालना है, डेढ़ गुना ही डालना है। तो अब इस तरह से अच्छे से चावल आटे को पकाएंगे मीडियम फ्लेम में कि पक जाए। पकने के बाद थोड़ा सा ये क्वांटिटी में बढ़ जाएगा। तो अब अच्छी तरह से चावल का आटा पक चुका है। तो अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। ऑफ करके ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है। अब दूसरी तरफ क्या करना है, एक बड़े बर्तन में चावल आटा जब ठंडा हो जाएगा तो ट्रांसफ़र कर लेंगे। ट्रांसफ़र करके हाथ में थोड़ा सा आप चाहें तो तेल भी लगा सकते हैं क्योंकि हाथ में ये चिपकता है। और अच्छी तरह से मसलेंगे क्योंकि ठंडा होने के बाद चावल आटे में लम्स आ जाती है, गुठलियाँ आ जाती है। तो अच्छी तरह से तोड़ना है, एकदम चिकना स्मूथ डो रेडी कर लेना है। जैसे नॉर्मल हम लोग आटा का डो कैसे रेडी करते हैं बस वैसे ही। तो आप देख सकते हैं एकदम अच्छी तरह से स्मूथ डो बन के रेडी हो गया है, एकदम चिकना है। तो अब क्या करेंगे, अब एक बार हल्का सा तेल लगा लेंगे इसके ऊपर और चिकना कर लेंगे फिर से कि हाथ में चिपके नहीं। वो चावल आटे के ऊपर डिपेंड करता है किस टाइप का। बहुत चावल का आटा बहुत बार होता है एकदम चिपचिपा रहता है और बहुत बार एकदम ड्राई रहता है। तो अब क्या करना है, अब इसे मीडियम साइज़ की लोई बना लेंगे इसे। तो इसे हमने मीडियम साइज़ की लोई बना ली है। तो आप ऐसे भी बेल सकते हो या फिर और इजी वे में बेलना चाहते हो तो आप चावल का आटा थोड़ा सा ले लें या फिर मैदा। तो आज मैं यहाँ पे मैदा ली हूँ, बस मैदा डाल के अच्छे से बेल लेंगे। जब आप इसे बेलेंगे ना तो किनारे क्रैक्स आएंगे। चावल आटे का जो पूरी बनता है या रोटी बनाते होंगे तो ध्यान होगा कि क्रैक्स आते हैं, तो कोई बात नहीं, क्रैक्स आने दो, उसका तो काम है। अब लेकिन हमें कैसे करना है अब इसे मैनेज, हमने तो बहुत इसे मोटा नहीं बेला है, पतला भी नहीं बेला है, मीडियम रखा है। तो अब लेना है एक कटोरी मीडियम साइज़ की। अब इस तरह से कटोरी से कट कर लेना है। तो बस एक साइज़ की रोटी बन के पूरी बन के रेडी हो जाएगी। तो सारे को इसी तरह से बना के रेडी कर लेना है। तो देखिए हमने एक बार में पाँच से छः पीस बना के रेडी कर लिया है। तो फिर चलते हैं अब इसे फ्राई करेंगे।
फ्राई करने का तरीका है कि तेल गरम कर लें पहले कढ़ाई में, जब पूरे अच्छे से तेल गरम हो जाएगा ना, उसके बाद बेला हुआ पूरी को डाल दें और डालने के बाद इस तरह से हल्का हल्का प्रेस कर दें। आप नहीं भी प्रेस करोगे ना तो भी आसानी से फूल जाएगा। आप देख सकते हैं पूरी अच्छी तरह से ये फूल गया है। तो दोनों साइड बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है, हल्का हल्का कलर चेंज हो जाएगा तो निकाल लेंगे। तो फिर से एक बार पलट लेते हैं। अब अच्छी तरह से दोनों साइड सिक चुका है, इतने ही सिकेगा। अब इसे निकाल लेते हैं, बाकी का भी सेम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो ये चावल आटे की पूरी बन के रेडी हो गई, एकदम सॉफ्ट रहता है। आप सुबह बना के शाम में भी खा सकते हैं। थोड़ा सा ऑयली रहता है लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, एकदम सॉफ्ट बना है। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब।